दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल में कंपैरिजन करने वाले हैं Online ticket और Counter ticket के बारे में कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है, आपको कौन सा कंसीडर करना चाहिए। इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद से डिसाइड करना सीख जाएंगे कि आपको कौन सा टिकट परचेस करना चाहिए। साथ के साथ आपको इस वीडियो को स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, वीडियो यहीं से स्टार्ट होने वाला है। तो आइए चलिए शुरू कर लेते हैं। तो इधर यहाँ पे है Online ticket और यहाँ पे है ये Counter ticket. तो सबसे पहला डिफरेंस, ऑनलाइन वाला जो टिकट है ये आप जब भी कैंसिल करना चाहें आप घर बैठे कहीं से भी इसको कैंसिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक काउंटर का टिकट है तो इसको कैंसिल करने के लिए आपको रेलवे के काउंटर पर ही जाना पड़ेगा। हम लोग बात करते हैं रूल नंबर टू के बारे में। तो अगर आपके पास जो Online ticket है, अगर ये वेटिंग कंडीशन वाला है, चार्ट प्रिपरेशन के बाद भी अगर ये वेटिंग में ही रह गया तो आप इससे रेलवे में ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके पास एक काउंटर का Waiting ticket है तो चार्ट प्रिपरेशन के बाद अगर ये वेटिंग में ही रह गया तो आप इससे बिल्कुल ट्रेवल कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। लेकिन कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन का आपको ध्यान रखना है, उसके ऊपर मैं पूरा डिटेल में आपको वीडियो मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप एक बार जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं तीसरे और सबसे लास्ट रूल के बारे में। तो अगर आपके पास एक Online ticket है, अगर आपने उसको प्रिंट करना आप भूल गए हैं तो आप मैसेज दिखा के भी रेलवे में ट्रेवल कर सकते हैं। साथ में एक वैलिड आईडी प्रूफ आपके पास होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास एक काउंटर का टिकट था, अगर आप घर से चलने से पहले उसको घर ही भूल गए या फिर किसी भी तरह से अगर आपके पास वो नहीं है तो वहां पे आप रेलवे में ट्रेवल नहीं कर पाएंगे, आपको वहां पे विदाउट टिकट माना जाएगा। तो Counter ticket आपके पास रहना बिल्कुल जरूरी है, साथ में आईडी प्रूफ भी चाहिए, तभी आप रेलवे में ट्रेवल कर पाएंगे। तो दोस्तों ये थे तीन बेसिक डिफरेंस जो कि एक Online ticket और एक Counter ticket को एक दूसरे से डिफरेंट बनाते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपके मन में भी कोई डाउट रह गया हो तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care and happy journey.